पिछला वीडियो में मैंने छोटी लाइची के महत्व के बारे में बतलाया था आज मैं बड़ी लाइची के महत्व के बारे में बतलाऊंगा इसे काली लाइची, लाली लाइची और बड़ी लाइची के नाम से जाना जाता है आश्दी गुणों से भरपूर होता है गुण होता है, जिसके कारण अनेक बिमारियों से लड़ने की छमता परदान करता है, मुख्य रूप से जिन व्यक्ति को दमा की शिकायत है, शोशन किरिया में दिक्कत है, उसे राहत पहुंचती है, यह पाचन तंत्र को मजबूत करता है, किड्नी को शही रखता है और ब्लड सर्कूलेशन को सही रखता है, जिससे दिल की बिमारी नहीं होती है, देखाजाए तो इसमें वीटामिन सी आया जाता है, यह तवचा को निखारता है, इस तरह से देखाजाए तो बड़ी इलाइची का परियोग दिन में दो या तीन बार करना चाहिए, जिससे शरीर स्वस्त रहता है, कैंसर से लड़ने की छमता को भी परदान करता है, इस तरह से देखाजाए तो बड़ी इलाइची का विशेश मत होता है, जिन वैक्ती के मुह में छाला है, तो उसे भी छीक करता है, कोई वैक्ती जब बोलता है, तो कभी कभी देखाजाता है, कि उसके बोलने से दुरगंध आती है, बड़ी इलाइची का परियोग करने से दुरगंध नहीं होती है, इस तरह से बड़ी इलाइची का और सदी गुन होने के कारण यह हमारे शरीर को स्वस्त रखता है, जैसा की कहा गया है कि यह 14 एंटी वैक्तिरियल गुनों से लड़ने की छमता परदान करता है, इतना ही नहीं पकवान बनाने में भी इसका परियोग किया जाता है, और अंत में मैं आपसे कहना चाहूँगा कि कॉमेंट अबस्च करें जिससे मुझे पता चले कि आप लोगों ने इस महतपुर्ण व्यू को देखा है और शेयर किया है, बहुत बहुत धन्यवाग।